नमस्कार। सरकार की तरफ से लगातार उन न्यूज़ एजेंसीज, उन न्यूज़ पोर्टल पर रोक लगाई जा रही है जो कहीं ना कहीं fake news जो है वो फैला रहे हैं और सरकार की भी कहीं ना कहीं छवि जो है वो ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। और वहीं जम्मू कश्मीर की बात की जाए तो यहाँ पर भी डिस्ट्रिक्ट लेवल पर अलग अलग एडमिनिस्ट्रेशन ने पहले से ही एक ऑर्डर निकाला था, जहां पर यह कहा गया था कि जितने भी न्यूज़ पोर्टल्स जम्मू कश्मीर में रन कर रहे हैं वो अपनी रजिस्ट्रेशन जो है, अपने सर्टिफिकेट जो हैं वो चेक करवाइए। अगर कहीं ना कहीं कुछ कमी हुई तो उसे दुरुस्त करवाइए और टाइम भी दिया गया था। और जिस जिस न्यूज़ पोर्टल ने वो नहीं किया है, लगातार उन पर सरकार अपनी पैनी नज़र बनाए हुए है। और अभी जिसका ऑर्डर आया है वो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन रामबन की बात की जाए तो वहाँ के जो डीसी हैं मसरत इस्लाम, उनकी तरफ से एक ऑर्डर आया था। उन्होंने भी पहले ही ऑर्डर निकाला था कि जितने भी यहाँ पर पोर्टल हैं वो रजिस्टर्ड हैं, अगर नहीं है तो रजिस्टर करवाइए, सर्टिफिकेट चेक करवाइए, और अगर नहीं होते हैं टाइम पीरियड में तो फिर उन पर कार्रवाई की जाएगी। और वहाँ की जो अगर इंफॉर्मेशन, जेके इन्फॉर्मेशन की बात की जाए, जो इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट है जहाँ पर से न्यूज़ पोर्टल की जो चेकिंग की जाती है कि क्या ये सही है या नहीं है, उनके डॉक्यूमेंट या वेरिफिकेशन की जाती है, तो इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट की तरफ से जो अभी तक एडमिनिस्ट्रेशन, डीसी एडमिनिस्ट्रेशन की बात की जाए रामबन की, तो वहाँ तक जो पहुँचा है उन्होंने ये साफ तौर पर कहा है कि कुछ पोर्टल्स ऐसे हैं जिनकी कोई भी वेरिफिकेशन नहीं हुई है, उनकी तरफ से कोई भी सर्टिफिकेट या कोई भी डॉक्यूमेंट जो है वो जमा नहीं करवाया गया है, कोई भी बातचीत जो है वो नहीं आए है। इसके, इसके बेस पर जो इन्फॉर्मेशन डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन राम तक, रामबन तक पहुंची है तो उन्होंने एक ऑर्डर निकाला है। ऑर्डर आज ही अभी जो निकला है उसमें साफ तौर पर बताया गया है कि ये जो पोर्टल है जिनकी इन्फॉर्मेशन या इनकी जो वेरिफिकेशन है वो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में नहीं हुई है, जिसके थ्रू न्यूज़ पोर्टल या न्यूज़पेपर्स रन करते हैं, तो उन्हें पूरे तरीके से फेक माना जाता है और उन्हें अब बैन किया जाता है। जिन न्यूज़ पोर्टल की बात कर रहा हूँ उनके नाम मैं बता देता हूँ। इसमें साफ तौर पर दो कॉलम्स में बताया गया है कि एक तो name of person operating the fake news portal, उसका नाम भी बताया गया, और दूसरा name of the fake news portal, और कौन कौन से न्यूज़ पोर्टल हैं जो रामबन में फेक तरीके से चल रहे हैं, जिसको देखते हुए सरकार सख्त हुई है। इसमें पहला नाम आता है यूनाइटेड न्यूज़ उर्दू का, इसे बैन कर दिया गया है। वीडी न्यूज़ है एक, इसे भी बैन कर दिया गया है। इसके साथ तीसरा बात की जाए तो न्यूज़ वर्स इंडिया है, इसे बैन कर दिया गया है। करंट न्यूज़ ऑफ इंडिया नाम से एक पोर्टल जो है रामबन डिस्ट्रिक्ट में रन, रन कर रहा था, उसे भी बैन कर दिया गया है। न्यूज़ ब्यूरो ऑफ इंडिया नाम से एक न्यूज़ पोर्टल है, उसे भी बैन कर दिया गया है। टुडे न्यूज़ लाइन जो है ये भी एक न्यूज़ पोर्टल है, रामबन में रन करता है, इसे भी बैन कर दिया गया है। और G H R T news Sangaldan बताया जा रहा है, उसे भी पूरे तरीके से बैन कर दिया गया है। और जो लोग इसे चलाते थे उनके नाम भी यहाँ पर बताए गए हैं। न्यूज़ यूनाइटेड न्यूज़ उर्दू की बात की जाए तो इसे लतीफ़ राजा संगलदान, इनका नाम बताया गया है। साथ ही वीडी न्यूज़ की बात की जाए तो इन्हें चरणजीत बाली जो है वो रन करते थे, उनका नाम बताया गया है। और उसके साथ ही बात की जाए जो तीसरा न्यूज़ वर्स इंडिया है तो उसका नाम बताया गया है मुबशिर नसीर, ये रन करते थे। इन्हें भी यहाँ पर लिखा गया है कि पर्सन जो ऑपरेटिंग fake news portal है उनका नाम साफ तौर पर बताया गया है और सभी के यहाँ पर नाम जो है वो लिखे गए हैं। ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन रामबन जो है उनके जो डीसी है उनकी तरफ से ये ऑर्डर निकाला गया है, मसरत इस्लाम उनका नाम है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है, उसमें लिखा भी गया है कि ये पोर्टल जो हैं कहीं ना कहीं समाज में जो fake news फैलाई जाती है, जो अफवाहें फैलाई जाती है और कहीं ना कहीं लॉ एंड ऑर्डर जो है ऐसी fake news से ख़राब हो जाता है, माहौल जो है वो रामबन का ख़राब हो जाता है, कहीं ना कहीं आपस में लड़ाई झगड़ा या इस तरह की वारदातें जो वो सामने आती है जब fake news सामने आती है। तो इसी चीज़ को देखते हुए रामबन डिस्ट्रिक्ट ने एक सख्त कार्रवाई साफ तौर पर कर दी है। ऑर्डर पहले भी निकाला गया था जिसको लेकर कुछ न्यूज़ पोर्टल जो थे वो अपनी इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाए और जिनके पास पूरा ब्यौरा था, जिनके पास सर्टिफिकेट था, जिनकी इन्फॉर्मेशन थी, जो प्रॉपर सही तरीके से चल रहे थे, उन्होंने अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी करवा दी और अपना जितना भी डॉक्यूमेंट था वो भी वहाँ पर वेरीफाई करवाया और जमा भी करवाया। लेकिन जो नहीं करवा पाए उनके नाम हमने बता दिए और इन पर साफ तौर पर यह कह दिया गया है कि ये सब के सब न्यूज़ पोर्टल जो रामबन में रन करते हैं, रामबन डिस्ट्रिक्ट में रन करते हैं, इन्हें बैन किया जाता है। और अगर इनसे रिलेटेड कोई भी न्यूज़ आती है या कोई भी इसे ऑपरेट करता है, कोई भी जो रिपोर्टर है इस न्यूज़ पोर्टल पर अगर कोई न्यूज़ रन करता है तो कहीं ना कहीं उस पर सीधे तौर पर कार्रवाई की जाएगी और उस पर एक्शन लिया जाएगा। और ये कहा गया है कि अब के बाद इन न्यूज़ पोर्टल पर कोई भी न्यूज़ जो है वो टेलीकास्ट ना हो और कोई किसी भी तरीके की इन न्यूज़ पोर्टल को जो है किसी कोई भी जो है इंफॉर्मेशन नहीं आनी चाहिए। इसे पूरे तरीके से बैन कर दिया गया और कहा गया है इसे बंद कर दिया जाए। और साफ तौर पर एसएसपी रामबन की बात की जाए तो उन्हें भी उन्हें उन्हें भी ये कह दिया गया है कि अगर ऐसी कोई भी fake news ये पोर्टल चलाते हैं तो इन पर सख्त कार्रवाई की जाए और इन, इन्हें जो रन करते हैं उन पर कार्रवाई की जाए। और साथ भी ये कहा गया कि आने वाले समय में भी अगर कोई न्यूज़ पोर्टल नया आता है या फिर जो पुरानी न्यूज़ पोर्टल है वो fake news चलाते हैं, कहीं ना कहीं समाज में इससे गलत संदेश जाता है, लॉ एंड ऑर्डर जो है वो ख़राब हो सकता है, पीस और हारमोनी की बात की जाए वो ख़राब हो सकती है। और साथ ही बात की जा रही है कि जो सरकार की इमेज है वो ख़राब करने की कोशिश की जाती है तो उन पर कार्रवाई की जाएगी, जिस तरह से इन न्यूज़ पोर्टल पर की गई है। तो ये रामबन डिस्ट्रिक्ट की बात की जाए तो वहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन ने ये सख्त कार्रवाई की और इन पोर्टल पोर्टल्स को पूरे तरीके से बैन कर दिया गया। और आने वाले समय में भी वो कह रहे हैं कि इस तरह की कार्रवाई चलती रहेगी और हो सकता है कि अब अलग अलग डिस्ट्रिक्ट की बात की जम्मू कश्मीर में तो वहाँ पर भी जल्द इस तरह की कार्रवाई देखने को मिल सकती है। फिलहाल दीजिए इजाज़त, दीपक भंडारी के साथ राहुल सिंह, the state Sentinel के लिए नमस्कार।